नई न्यूज एक नए करेंट अफेर्स के साथ अवर एजुकेशन चैनल में और आज हम करेंट अफेर्स में बात करने वाले हैं जस्टीज और ला के बारे में इंडिया के लिए बड़े प्राउड मोमेंट है कि एक इंडियन्स को इंटरनेशन कोट अब जस्टीज में जुनियर गांधी के नाम से भी जाना जाता है बड़ी सिंपल और बड़ा ही इंपक्टफुल उनका कोटस है इंजस्टीज एनिवेर इस त्रेट तो जस्टीज एवरिवेर दुनिया में न्या कहीं भी है वो किसी बी तरह का न्या है तो वो न्याए के लिए सबसे बड़ा कहीं यह हमारे GSK knowledge के लिए मार्टिन रूतर किंग है जिनने जुनियर गांधी की नाम से भी जाना जाता है यह अमेरिका में ब्लेक क्रांती लाने वाले महान क्रांती कारी कहें या UK के बड़े ही लिडर ते चलते हैं दोस्तों हम आज की current affairs news पे और देखते हैं कि आज की news मे क्या है तो current affairs news की जो headline है वो headline है India's big win the judge दलवीर भंडारी is related यह word code ICJ related हम एक एक point को समझेंगे बात को वीडियो को पूरा देखते रही है हम इस topic में इस वीडियो में हम उन चीज़ों के बार में बताएंगे कि ICJ क्या है word code क्या है और अखी judge दलवीर भंडारी कौन है जिसक पर आपको पैनल कोड दिखाई दे रहें international court of justice के member की अब हम बात करते हैं topic पर ICJ के बारे में international court of justice क्या है तो international court of justice में right head sign पर आप देख रहे हैं उनका एक logo है जो कि उसमें एक lady बैठी हुए जिनकी eyes close है और वो balance तराजू को पकड़े हुए जिसमें उनका मानना है कि हम भी देखी मतलब हम उनका solution करते हैं न्याय करते हैं तो आते हैं topic पर यह established हुआ था ICJ international court of justice शौट में बताना चाहूँगा कि international court of justice international court of justice सभी देशों का एक court है जहां पर अगर कोई international issue होता है किसी country के regarding तो उसका समाधान या उसकी सुनवाई इस court के अंदर होती है इसकी established 1945 में कहां पर है मतलब कौन से country इसमें participate है या कौन इसके member है किनके problem से सुने जाते तो worldwide 193 state parties या country इसके member है location कहां पर ही है निदरलेंड के हाग्यू में city में है authorized किसने authorized कि है तो UN का चार्ट ने कि है United Nations चार्ट आइसे जी स्टाइव भी इसका पार्ट है जर्ट हम लेंग कितनी होती है कितने दिनों तक इसमें जो जर्ज न्यूकति किया जाता है उसका time period है वो है nine years currently president की अगर हम बात करें तो है रोनी अब्रहाम दोस्तों इसमें जितने भी topic है जितने भी point हो कहीं न कहीं हर point exam के उसे आप से पूछा जासा तो पूछा जा सकता तो answer रहेगा 190 ती ICJ का कौन सी country में तो answer रहेगा neither land और इसे authorized किसने क्या है तो हो है UN charter important question यह भी हो सकता है कि international court of justice जो है उसकी judge का total time period कितना है तो हो है nine years हमें आसा करता हूं को ICJ के बारे में total information मिल गई है अगर आपको यह news याद रखनी है information यह रखनी है तो बिलकुल screenshot ले जी ताकि बाद में revision करने में problem ना हो चलते हैं हम आज की news की story की जो मुख्य point जिसे इंडिया को बड़ा गर्व है दलवीर भंडारी जानते हैं उनके बारे में कि कोने दलवीर भंडारी और छोटा सब इसने बायो इनके बारे में जानेंगे और फिर हम इस news को conclude करेंगे कि आज की इस news में किया है दो दलवीर भंडारी जो है इनका बर्त हुआ है 1st October 1947 को यह lawyer family से आया है और justice भंडारी की जो study भी हो जोत्पूर उनिवर्सिटी से भी इन्होंने अपने graduation humanity and law में किया है राजस्तान हाई court में 1968 से 1970 में इन्होंने law की practice किया अप्टर successful 23 years का इन्होंने successful lawyer practice के बाद इनको देली हाई court में as a judge appoint किया गया आगे जानते है इनके बारे में कुछ दिनों बाद इने बंबे हाई court में chief justice of the बंबे हाई court नुकत किया गया 2005 जो की बहुत ही glory moment था मिश्टर भंडारी के लिए इन्हे supreme court as a judge नुकत किया गया आइसे जे ओन जून 19 2012 एक वेरी इंपोर्टेंट दीन था जिन्हें इंडिया अपिक्स court ने इंटरनेशल कोट आप जस्टीज मेंजर मेंबर नुकत किया गया इन 2014 जस्टीज भंडारी वास कंफर्म विध पद्मभूशन थर्ड हाइस्ट सिवलेस आवाडी मीडिया से भी ने नवाजा गया तो दोस्तों वापिस से पॉइंट सारे के सारे आ सकते हैं कि जो आज के टॉपिक में थे उनका बर्थ कभ हुआ था मिश्ट अलबिर भंडा इंडिया में जाने के जग्तिन्यूक्त होने के पहले ही कौन-कौन सी कोर्ट में जज्ट थे तो इनकी सुरवात हुई थी दिल्ली हाई कोट 1991 से उसके बाद बॉम्भाई कोट के चीफ चस्टीजर ये भी आपको याद रखना है और 2005 ये सूप्रीम कोट के जज्ट न्यूक थी या इंपैक्ट फुल थी हमें एक-एक करको देखते हैं सबसे पहले लेट में साइड में आपको रेट इसमें दे हिंदू मेरी जेक 1955 अमेंडमेंट भी क्या था दोस्तों कमेंट करके आप हमें बताए कि सेक्ट में क्या था किस तरकी इंफोर्मेशन थी आप हमें या होम सेल्टर, नाइट सेल्टर की प्रस्तावना रखी और हर सीटी में और हर छोटी जगह पर उन्होंने रेंबशरा बनाए थर्ड पिक्चर में देख रहे हैं एक लेडी या जिसे राशन शॉप कहते हैं वह पर जो आनाज दिया जाता है इनका मानना था कि जो बिलो प ना अब इट मेडिया अपनी सजेशन दीती कि हर बच्ची का या अधिकार होना चाहिए कि उसको फ्री में मुक्त अच्छी सिख्छा मिले उन्हीं की तरजे पर सर्व सिख्छा भ्यान लाया गया था और लास्ट वाली पिक्च में आप देख रहे हैं कि जो प्राइमरी और मिडिल एजुकेशन है उन इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड किया जाए ता कि बच्ची जो हमारा फंडेशन है वह अच्छी सिख्छा पा सके दोस्तों सुरू से लेकर आशा करता हूं आपको यह वीडियो काफी अच्छा लगा होगा काफी नॉलेज़ेबल रहा होगा इस